18 जुलाई 2024 के दिन jagannath मंदिर के अंदरूनी Ratnabhandar को फिर से खोला गया, परंतु द्वार खुलते ही सामने जो दिखा उसे देखकर हर कोई स्तब्ध रह गया, क्योंकि सामने एक विशाल जहरीला सांप खड़ा था। जब सरकार से इस विषय में पूछा गया तो सबने मौन व्रत धारण कर लिया और बात को इधर-उधर घुमाने लगे। इस खबर की पुष्टि न्यूज़ 18 ओडिया के साथ-साथ अनेकों सेवकों ने भी किया है, जो कि वहां पर उस समय पे उपस्थित थे। और इस भयंकर परिस्थिति के कारण पुरी धाम के महाराज जी को आना पड़ा, जिसके बाद वो सांप अपने आप अंतर्ध्यान हो गया।
जय और पराजय का विचार छोड़ के कर्तव्य पर ध्यान दो, डर अपने आप दूर हो जाएगा।
आज रहस्यमय Ratnabhandar को लेकर पूरे दुनिया में चर्चा हो रहा है। सोशल मीडिया पर इसको लेकर नाना प्रकार के viral videos mobile to mobile घूम रहे हैं, परंतु कौन सा तथ्य सच है और कौन सा काल्पनिक, किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा। सबसे पहले ये जानना महत्वपूर्ण है कि इस Ratnabhandar को आखिर 46 इयर्स के बाद फिर से खोलने की आवश्यकता क्यों आन पड़ी और ये मुद्दा इतना गंभीर कैसे बन गया कि 24 सालों से शासन कर रही सरकार को शर्मनाक हार का सामना करना पड़ गया। अब जिस सच को मैं कहने जा रहा हूं उसके विषय में शायद ही कोई आपको बताएगा, वो भी इतने विस्तार से। इसी कारण ध्यान से सुनिए एवं समझिए। कहानी का आरंभ होता है 2018 में, जब तब की सरकार ने Ratnabhandar को खोलने का प्रयास किया था, जांच के उद्देश्य से नहीं बल्कि चोरी करने के उद्देश्य से, क्योंकि अनेकों सेवकों ने दावा किया था कि उन्होंने Ratnabhandar में से कुछ रत्नों को चोरी होते हुए देखा है। यहाँ तक कि पुरी के कुछ स्थानीय लोगों ने भंडार में से सोने के मूर्तियों को छुपाकर ले जाते हुए भी देखा था। जब ये मामला नियंत्रण से बाहर चला गया, यानी सर्वसाधारण में प्रकाशित होने लगा, तब सरकार ने चाबी गुम होने का नाटक रचा। हाई कोर्ट के रिटायर्ड जस्टिस के द्वारा इसका जांच भी किया गया, परंतु उस रिपोर्ट को भी छुपा दिया गया। इसी मामले को बीजेपी ने हथियार बना लिया और 2024 के इलेक्शन में बढ़ चढ़कर प्रचार करने लगा कि हमें एक अवसर दे दो, हम Ratnabhandar के सत्य पर से पर्दा उठाकर रहेंगे। Odisha के लोग भूखे पेट रह सकते हैं, बिना छत के घर में भी रह सकते हैं, परंतु महाप्रभु jagannath जी के साथ हो रहे अन्याय को सह नहीं सकते, क्योंकि प्रत्येक ओडिया परिवार के मुखिया खुद jagannath हैं। फलस्वरूप 2024 में बीजेपी को बहुमत प्राप्त हुआ और पहली बार फुल मेजोरिटी वाली सरकार बन गई।
इस नए सरकार के सामने सबसे बड़ा एवं पहला मुद्दा था ratnabhandar को खोलकर उसके अंदर उपस्थित सभी रत्नों का ऑडिट करके लोगों के सामने पूर्ण सत्य को प्रकाशित करना कि भंडार में से कुछ चोरी हुआ है या नहीं। इसी के तहत नए सरकार ने चार दशकों के बाद 14 जुलाई 2024 के दिन पहली बार ratnabhandar को खोला, परंतु द्वार खुलते ही सबसे पहले पुरी के एसपी बेहोश हो गए, जिसका कारण अभी तक स्पष्ट नहीं है। आउटर भंडार में उपस्थित सभी रत्नों को एक अन्य स्थान पर शिफ्ट करने के बाद जब बारी इनर भंडार का आया तो ताला नहीं खुला, जिसके कारण उसे तोड़ना पड़ गया। ताला टूटने के बाद जैसे ही द्वार को खोला गया तो 11 सदस्य वाले दल के मुखिया यानी चेयरमैन ब्लैकआउट हो गए, यानी उनका होश खो बैठा और उनके सामने संपूर्ण ब्रह्मांड दिखने लगा। क्यों और कैसे किसी को नहीं पता, परंतु इसके कारण उस द्वार को तुरंत बंद करके अंदर क्या-क्या सामान है उसका जांच किए बिना ही उन्हें वहां से बाहर आना पड़ा। 14 जुलाई के बाद पुनर्वार 18 जुलाई के दिन अंदरूनी ratnabhandar को खोला गया, परंतु द्वार खुलते ही सामने एक विशाल जहरीला सांप खड़ा था। इसके पीछे अनेकों कारण हो सकते हैं। जितना मुझे पता चला है, जांच दल ने भंडार गृह के रक्षक भगवान लोकनाथ जी से 14 जुलाई के लिए आदेश लिया था, पर 18 जुलाई के लिए नहीं लिया था। हो सकता है इसी कारण से उन्हें उसके अंदर सांप दिखा। इससे पहले कि आप इसे काल्पनिक या मनगढ़ंत कहानी समझे, न्यूज़ 18 ओडिया चैनल के द्वारा प्रकाशित इस रिपोर्ट को एक बार देख लीजिए।
ବିଲକୁଲ ଦେଖନ୍ତୁ, ବିଲକୁଲ ବଡ଼ ଖବର ଗୋଟେ ଆସି ପହଞ୍ଚିଛି। ଲୋକନାଥ ମୋଦିରସ୍ତ ଅଛନ୍ତି, ଆଲୋଚନା କରିବେ। ଗୋଟେ ବହୁତ ବଡ଼ ବିଷଧର ସାପ ଭିତର ratnabhandarରୁ ବାହାରିଲା, ଯାହାଫଳରେ କି ସମସ୍ତେ ଇତସ୍ତତ ହୋଇଗଲେ। ସ୍ନେକ୍ ହେଲ୍ପର ସଦସ୍ୟମାନେ ଆସିଲେ, ସାପଟି ଧରାଯାଇଛି। ଲୋକନାଥ ବାବୁ କହିବେ, ଲୋକନାଥ ବାବୁ କ'ଣ ଭିତରେ ଦୃଶ୍ୟ ରହିଥିଲା?
ଜୟ jagannath। ମୁଁ ସେପଟେ ନାରାୟଣ ମାସର ସିଂହଦ୍ୱାରେ ଆମର ଦେଉଥିଲେ, ବାଇଟ୍ ଦେଉଥିଲେ। ସେମାନେ ଦେଖିକି ଆସିଛନ୍ତି, ସେମାନେ ସଦସ୍ୟ ମେମ୍ବର ଅଛନ୍ତି, ତ ସେମାନଙ୍କର ବରିଷ୍ଠ ସେବାୟତମାନଙ୍କର ନିଆଯାଉଛି, ତାଙ୍କର କ'ଣ କର ଅଭିଜ୍ଞତା କ'ଣ କ'ଣ ଅଛି।
ନାଇଁ, ଏବେ ସାପ ଯୋଉ ବାହାରିଲା କୋଉ ଜାଗାରେ ବାହାରିଲା?
ମୁଁ ଭିତରକୁ ମୁଁ ଭିତରକୁ ଯାଇଥିଲି, ଭିତରକୁ ଯାଇଥିଲି, ଭିତରେ ହେଉଛି ଗଣତି ଏକା ଚାଲିଛି, ଗଣତି ଏକା ଚାଲିଛି। ସେ ତାଙ୍କର ହଠାତ୍ ସେ ହେଉଛି ଗୋଟେ ବିଷଧର ସାପଟା ଯାଇଛି, ବାହାରିଲା। ଯେମିତି ବିଷଧର ସାପ ବାହାରିଛି, ସମସ୍ତେ ସାଇଡ଼୍ ହେଇଯାଇଛନ୍ତି, ସାଇଡ଼୍ ହେଇଯାଇଛନ୍ତି। ଆଉ ସ୍ନେକ୍ ହେଲ୍ପର ବାଲା ତାଙ୍କର ସେ ଅଲରେଡ଼ି ଆଗୁଆ ଥିଲେ, ଅଲରେଡ଼ି ଥିଲେ ବେହେରଣ ଦ୍ୱାର ପଟେ।
ये वीडियो ओडिया भाषा में है, जिसमें एक सेवक नर्वस होकर मीडिया के सामने कुछ महत्वपूर्ण बात बता रहा है। उनका कहना है कि अंदर एक विशाल सांप निकला है, परंतु जब उसे पकड़ने के लिए स्नेक रेस्क्यू टीम पहुंचा तो वो गायब हो गया। परंतु यह कहानी अधूरा है। सच्चाई ये है कि जब परिस्थिति विपरीत दिशा में जाने लगा तो पुरी धाम के महाराज जी को अर्जेंटली बुलाना पड़ा, जबकि महाराज ना ही उस जांच दल का हिस्सा थे, ना ही वो इस जांच के प्रक्रिया में शामिल थे। जब महाराज घटनास्थल पर पहुंचे तब जाकर मामला शांत हुआ। सांप अपने आप अंतर्ध्यान हो गया और जांच दल ने सभी संदूकों को खोलकर उसमें उपस्थित सभी रत्नों को एक अन्य स्थान पर स्थानांतरित किया। इन सब के बाद फिर से Ratnabhandar को सील कर दिया गया और जांच टीम मंदिर से बाहर आ गया। मंदिर से बाहर आते ही मीडिया वालों ने उन पर ताबड़तोड़ प्रश्नों का वाण छोड़ने लगे, जिसके उत्तर में उन्होंने अपना मुंह खोलने से साफ-साफ मना कर दिया, क्योंकि बात मंदिर के सुरक्षा को लेकर है। इस बात से मैं भी सहमत हूं और आप सब भी सहमत होंगे कि Ratnabhandar के सभी रत्नों का जानकारी सर्वसाधारण में प्रकाशित करने से मंदिर का सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज हो सकता है, परंतु मुद्दा तो ये था ही नहीं। मुद्दा तो ये था कि उन रत्नों का हिसाब किताब करके पहले के समय पर हुए हिसाब किताब के साथ टैली करके इस सत्य का पता लगाना कि अंदर से कुछ सामान चोरी हुआ है या नहीं, साथ ही प्राचीन काल में निर्माण हुआ यह भंडार सही सलामत है या नहीं। कहीं ऐसा तो नहीं कि जो गलती 2018 में तब की सरकार ने किया था, आज वही गलती 2024 में यह नया सरकार कर रहा है, क्योंकि इन सब के कारण भक्तों के मन में गंभीर शंका पैदा हो रहा है। Ratnabhandar में उपस्थित सभी वस्तुओं का गणना करके उनका सूची प्रस्तुत करना आसान नहीं, क्योंकि इस कार्य को पूरा होने में अनेकों महीने लग सकते हैं। इसी कारण वर्तमान के समय पे इस प्रक्रिया को स्टेप बाय स्टेप किया जा रहा है और 18 जुलाई के दिन इसका पहला फेज कंप्लीट हो चुका है। अब दूसरे फेज में एएसआई यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के आर्कियोलॉजिस्ट संपूर्ण भंडार गृह का अत्याधुनिक तकनीक से जांच करेंगे। लेजर स्कैनिंग मशीन एवं ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार के माध्यम से क्रैक्स का पता लगाएंगे। तीसरे फेज में सभी रत्नों का जांच किया जाएगा। देश के नामी दामी श्रेष्ठ जौहरी यानी ज्वेलर्स को बुलाया जाएगा, जो कि इन सब का मूल्यांकन करेंगे और साथ ही पूरा लिस्ट प्रस्तुत करेंगे। चौथे फेज में उस लिस्ट को पहले के लिस्ट के साथ टैली किया जाएगा और पांचवें फेज में ही पूरा सच सबके सामने आएगा। क्या आप बता सकते हैं कि पाताली श्री क्षेत्र ओडिशा के कौन से जिला में अवस्थित है? जल्दी से उत्तर कमेंट कर दीजिए, क्योंकि सही उत्तर देने वालों में से एक का नाम मैं कल के अध्याय में प्रकाशित करूंगा। पिछले अध्याय में मैंने पूछा था कि भारत के कौन से राज्य में 50 लाख हिंदुओं का नाम वोटर लिस्ट से गायब कर दिया गया है। सही उत्तर है वेस्ट बंगाल। विजेता है बिगनर गाय 1907। हमारे परिवार से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप भी इस परिवार का हिस्सा बने। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एवं फॉलो करें ताकि सच हर घर तक पहुंच पाए। जय jagannath, जय पंचसखा, जय हिंद।